नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj bhatia. आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel ThePerfumeDoctor पर। दोस्तों, क्या आप कोई ऐसा perfume ढूंढ रहे हैं जो कीमत में सस्ता हो, बॉटल जिसकी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग दिखती हो, लॉन्जिविटी यानी कि उस perfume की जो लॉन्जिविटी है, जो उसकी लॉन्ग लास्टिंगनेस है जो आपके कपड़ों के ऊपर, वो बहुत ज़्यादा लंबी हो और उसकी खुशबू एकदम बहुत ही ज़्यादा आउट ऑफ this world हो। क्या आप कोई ऐसा perfume ढूंढ रहे हैं? अगर हाँ, तो ये आज का वीडियो बिल्कुल और बिल्कुल 100% आपके लिए है। आप इस वीडियो के 10 सेकंड भी मिस मत कीजिएगा। सो दोस्तों, without wasting any kind of time, let's continue with the video. Welcome back friends, let's continue with the video. Video की शुरुआत करने से पहले यार मैं आप लोगों को एक चीज़ बड़ा पहले ही बता देना चाहता हूं कि आप 15 मिनट वीडियो देख लें, फिर उसके बाद मैं आपको कॉस्ट के बारे में बताऊं और उसके बाद आपको एहसास हो कि अरे यार हमारी ज़िंदगी के इंपॉर्टेंट 15 मिनट वेस्ट हो गए, हमको ये वीडियो नहीं देखना चाहिए था। क्योंकि मैंने शुरुआत में बोला था कि क्या आप कोई सस्ता perfume देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं। तो सस्ता मतलब अगर आप पाँच सात सौ रुपये की रेंज का कोई perfume ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो हरगिज़ हरगिज़ आपके लिए नहीं है। क्योंकि यार बड़ी सिंपल सी बात है कि पाँच सात सौ रुपये में अगर आप कोई अच्छा perfume लेने की कोशिश कर रहे हैं जिसकी बॉटलिंग अच्छी हो, जिसकी पैकेजिंग अच्छी हो, और कुछ केसेस में तो लोग जो मैन्युफैक्चरर है वो या जो सेलर है वो आपको फ्री होम डिलीवरी भी दे देता है। तो आप खुद सोचिए कि यार perfume की बॉटल के अंदर जो कि मेन चीज़ है उसके अंदर सेलर ने क्या ही डाला होगा, मैन्युफैक्चरर ने क्या ही पैक किया होगा, क्योंकि बॉटलिंग, पैकेजिंग एंड आजकल तो डिलीवरी के ही डेढ़ दो सौ रुपये लग जाते हैं यार एक जगह से दूसरी जगह भेजने। मतलब विद इन बॉम्बे भी मैं अगर वीफास्ट करता हूँ सो तो डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर रुपये मेरा खर्च हो जाता है। तो अगर मैं पाँच सात सौ रुपये का कोई perfume बेचूंगा तो आप खुद सोच लीजिए कि मैन्युफैक्चरर ने अंदर क्या ही पैक किया होगा, पानी के अंदर क्या घोल कर दे रहा, क्या घोल कर नहीं दे रहा, उस चीज़ की मेरी गारंटी नहीं है। तो आ, वीडियो के अंत में बताने के बजाय मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि ये जो perfume है लताफ़ा का, इसकी जो मार्केट जो एमआरपी है वो अराउंड तीन हज़ार, तीन से साढ़े तीन हज़ार के आसपास आती है और जो इसका सेलिंग प्राइस है वो आपको सत्रह सौ अठारह सौ रुपये से लेकर ढाई हज़ार के बीच में ऑनलाइन में आपको मिल जाएगा। और आ, मेरा भी इसी रेंज के अंदर है, आ, आप स्टॉक में जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। So without uh, any kind of delay, let's start the video because I have already given you the most important information, the most important factor जिसके ऊपर आप ये लोग, आप लोग ये चीज़ डिसाइड करते हैं कि आपको perfume खरीदना है या नहीं खरीदना है। ये पाँच सौ आठ सौ वाली रेंज का नहीं है, ये अठारह सौ से ढाई हज़ार की रेंज का है। और मैं इसको सस्ता किस लिए बोल रहा हूँ कि ये perfume सस्ता किस लिए है, वो मैं आपको वीडियो के आने वाले पोर्शन के अंदर ज़रूर बताऊंगा। सो दोस्तों, टाइटल जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं, आज हम लोग बात करने वाले हैं ये बहुत ही अमेजिंग से perfume के बारे में जिसका नाम है लताफ़ा का Bade Al Oud Oud for Glory. This is my bottle. आप ये थोड़ा सा इधर वाइट और ये आ, ये पाउडर फिनिश रहता है, ये थोड़ा सा निकला हुआ देख रहे हो because मैं इसको बैग में ऐसे ही डाल देता हूँ। इसका पैक पीस नहीं पड़ा है मेरे पास अभी, लेकिन पैक पीस जो पैक पीस जो है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। एक बड़ा सा बॉक्स है, उसके अंदर ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत से बॉटल रहती है। ऊपर ऐसा गोल्डन कलर का रहता है, लताफ़ा का ये लोगो है वो है, और नीचे वही जो इंफॉर्मेशन है जिसको कोई भी पढ़ना पसंद नहीं करता। और ये बॉटल का फ्रंटल है, और ये आप देख लीजिए, ये इसका साइड पर ऐसे ये कवरिंग है, बैक से एकदम सफ़ा चट है, ठीक है। तो चलिए ये है, देखिए ये this is the this is how the bottle looks and हाँ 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 चलिए अभी यार इसके आगे ये तो मैंने आपको बॉटल और पैकेजिंग की मैंने बात बता दी है, इसलिए मैं आपको ये सब चीज़ें बताता हूँ। ये देखिए आगे आ, पहले उर्दू में लिखा हुआ है, फिर उसके नीचे लिखा हुआ है Bade Al Oud, फिर उसके नीचे लिखा हुआ है ऊद फॉर ग्लोरी, ठीक है। तो ये इस perfume की पहचान है। ओरिजिनल बॉटल ये ऐसे दिखती है, और इसको जब आप ढक्कन खोलेंगे तो इसका जो ऑटोमाइज़र है यानी कि जो फुसफुस है वो ऐसा गोल्डन कलर का आपको दिखेगा। थोड़ा सा फेडेड नज़र आ रहा है because मैंने बहुत ज़्यादा गोरा दिखने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा लाइट्स वगैरह ऑन की हुई हैं यार, तो <laughs> तो आगे खिड़की भी खुल रखी है, तो ये सब है, ठीक है। अभी इसमें चलिए मैं अभी आपको बताता हूँ इसके नोट्स के बारे में, और पैक बॉटल मैंने आपको बताई दी है कि कैसे दिखती कैसे नहीं दिखती है। Let's talk about the notes. ये देखिए ये है इसके नोट्स। इसमें सबसे ऊपर है oud, warm spicy, fresh spicy, patchouli, metallic, musky, woody, lavender, earthy and leather. ये सब इसके नोट्स हैं, मतलब कैसा ये आपको स्मेल करेगा करेगा ये अकॉर्डिंग टू फ्रेग्रेंट्रिका है। ये जो ये नोट्स मैंने आपको बताया अकॉर्डिंग टू फ्रेग्रेंट्रिका है ये। This is not my study. मेरी स्टडी हमेशा थोड़ा सा आ, मैं आपको वो बताता हूँ चीज़ें जो एक लेमैन की भाषा में मैं मुझे जो महसूस होती हैं। I am not a trained professional in the industry of perfumes, तो मुझे जो चीज़ जैसे समझ में आती मैं आपको उस हिसाब से बताऊंगा, और बहुत सारे लोगों को भी वो चीज़ बहुत अपील करती है और बहुत अच्छे से समझ में आती है, क्योंकि ये जो है ना ये ये एक्सपर्ट्स की भाषा है, है ना। तो मैं आपको एक लेमैन की भाषा के अंदर समझाऊंगा तो वो चीज़ आपको बड़े अच्छे से आएगी। तो और इसकी ये नरेशन देख लीजिए, इसमें लिखा है Bade Al Oud for Glory by Lattafa Perfumes is an amber woody fragrance for women and men. मतलब unisex है, औरतें भी इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, मर्द लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, मेरे हिसाब से क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। Bade Al Oud Oud for Glory was launched in 2020, मतलब ऑलमोस्ट लाइक दो साल हुए हैं इसको लॉन्च हुए। 2023 तो यार अभी अभी नौ ही महीने, नौ महीना चल रहा है, तो इसको उतना ज़्यादा पकड़ नहीं सकते। हो सकता है मिड 2020 में लॉन्च हुआ हो। और टॉप नोट्स इसके हैं saffron, nutmeg and lavender. Middle notes are agarwood यानी कि oud and patchouli. Base notes are oud, patchouli and musk. ठीक है, ये तो इन लोगों का फ्रेग्रेंटिका का है कि भैया कि ये ऐसा स्मेल करता है और मिडल में ये नोट आएगा और ये जो भी है, इसकी जो भी कहानी है वो मैंने आपको बता दी है। अभी मैं आपको बताऊं कि ये जो perfume है इसका इतना ज़्यादा क्रेज़ क्यों है मार्केट के अंदर। यार इसका perfume का इतना ज़्यादा क्रेज़ इसलिए है क्योंकि ये आ, clone है, कॉपी नहीं है, clone है। आपको अगर कॉपी और clone के अंदर फ़र्क ना पता हो तो आप मेरे पिछले वीडियोस के अंदर जाके देख सकते हैं, तो उसमें मैंने इस चीज़ को मेंशन किया है कि कॉपी और clone के अंदर क्या फ़र्क है। मतलब ये perfume इंस्पायर्ड है ऊद फॉर ग्रेटनेस इनिशियो से। ये आप इधर उस perfume की पिक्चर देख सकते हैं, एग्जैक्टली सेम बॉटल है। देखिए एग्जैक्टली सेम बॉटल उन्होंने बनाई है और इसके नोट्स भी काफ़ी हद तक सेम है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये जो perfume है ये चौबीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार तक जाता है अलग अलग जगहों पे। अभी टाटा क्लिक में देखा था तो वहाँ उनतालीस हज़ार कुछ का बता रहा था। जहाँ तक मेरे आ, हमारे पास बिकने के लिए जब आता है इनिशियो का ये perfume तो इसकी जो कीमत रहती है वो बाईस से चौबीस हज़ार के बीच में रहती है। मुझे एग्जैक्ट एमआरपी नहीं पता है इसकी क्या है, क्या होती है, क्या नहीं होती है। और आ, मैंने स्मेल भी किया है इस perfume को भी और इस perfume को भी, दोनों बहुत ज़्यादा clone है। ये जो perfume है ये उससे इंस्पायर्ड है। अभी आ, मैं अगर सिंपल भाषा में अगर आप लोगों को समझाना चाहूँ तो ये जो perfume है ये this is a massy perfume. यार मासी perfume का मतलब ये होता है कि जो बहुत ज़्यादा लोगों को अपील करे, जो मतलब जो डेली रूटीन लाइफ के जो लोग हैं उनके ज़्यादा उनके लिए बनाया गया है। थोड़ा सा लाउड है as compare to this perfume Initio, as compare to Initio. और जो इनिशियो है वो थोड़ा सा रिफाइंड है, that is more of a classy perfume. मतलब उसको आप आ, मतलब आप यार समझ लो कि वो बहुत ज़्यादा अमीरों का perfume है और ये मिडिल क्लास के लिए, ये मिडिल क्लास का रसगुल्ला है। इसको आप, इसको ये मिडिल क्लास का गोल्ड है। इसको अगर आपको सस्ते में कोई perfume चाहिए यार जिसकी अमेजिंग लॉन्जिविटी हो तो इससे बढ़िया कोई perfume हो ही नहीं सकता। अब आपको मैं अपना असेसमेंट बना बताता हूँ कि इस perfume को सुनकर यार मुझे कैसा फील होता है। देखिए मुझे जो सबसे पहले जो इन्होंने बताया वार्म स्पाइसी ये वो वो सब मुझे वैसी कोई भी स्मेल नहीं आती। मुझे इसमें से जब जंगल की सूखी लकड़ी जलती है ना यार, हाँ जंगल की सूखी लकड़ी, जब सूखी लकड़ी जलती है कहीं पर भी तो आ, वैसी जो स्मेल आती है ना वो स्मेल है इसमें। तो जैसे अगर आप जब कहीं अगर घर के अंदर कभी हवन करते हो कुछ होता है तो गीली लकड़ी अगर जलती है, जो धुआं जिसका ज़्यादा निकलता है, तो उसकी स्मेल अलग रहती है, और अगर सूखी लकड़ी जलती है तो उसकी स्मेल अलग रहती है। मतलब जो आ, उसमें कुछ सामग्री डलने से पहले आ, जब सिर्फ लकड़ी को अगर जलाया जाता है तो उसकी जो स्मेल होती है ना, जो वुड की जो स्मेल निकलती है, तो it has that kind of smell and it is basically a bitter sweet perfume. Bitter sweet perfume category है इसकी। बिटर स्वीट का perfumes कौन से होते हैं ये मैंने पिछले वीडियो में अपने समझाया था कि स्वीट perfume, सिट्रसी perfume और बिटर perfumes में क्या फ़र्क होता है। बिटर perfume में आपको लॉन्जिविटी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लॉन्जिविटी मिलती है। अभी मैं सीधा ही यार वहाँ से इसकी लॉन्जिविटी पर ही आता हूँ। लॉन्जिविटी इसमें आपको आराम से आराम से आप इस बात को नोट कर लीजिए, आपको आराम से इस perfume के अंदर लॉन्जिविटी 10 से 12 घंटे की मिल जाएगी, ठीक है। और मेरे केस मेरे केस में मैंने ये चीज़ एक्सपीरियंस की है कि ये मेरी, अगर मैं जिस कपड़े के ऊपर भी ये perfume पहनता हूँ, जब वो कपड़ा धुल कर बाहर आता है वॉशिंग मशीन से और सूख कर मेरे हाथ में वापस आता है, तो भी उस कपड़े के अंदर से इस perfume की खुशबू आ रही होती है। और इस perfume की यार सबसे बड़ी मैं आपको बताता हूँ, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ये बिटर स्वीट perfume है। तो अपने जब आप इस perfume को लगाते हैं तो शुरू के चार पाँच घंटे जो इसकी स्मेल रहती है वो थोड़ी सी बिटर रहती है, थोड़ी सी वुडी साइड पर रहती है। फिर उसके बाद ये perfume एकदम मारता है पलटी, और ये थोड़ा सा आप लगा लीजिए कि उसके अंदर फिर वुडी भी होता है, थोड़ा सा स्पाइसी भी होता है और साथ साथ थोड़ा सा फ्लावरी भी होता है। अब फ्लावरी के चक्कर में यार आप ये मत समझ लेना कि ये बिल्कुल फेमिनिन साइड पे चला जाता है, ये मैस्कुलिन साइड का फ्लावरी होता है। मतलब जैसे कि अगर आप किसी गार्डन के अंदर जाएं तो जहां पर वुड ज़्यादा होती है तो वहां पर आपको वुड के और फ्लावर और पत्तों की जो मिक्स जो खुशबू होती है, मिट्टी के साथ जो खुशबू आती है, तो ये उस टाइप की खुशबू आपको एमिट करेगा। और अभी बात करता हूँ यार कि ये किसको यूज़ करना चाहिए, वेदर ये मेन को यूज़ करना चाहिए या विमेन को यूज़ करना चाहिए। ये देखिए यूज़ करने के लिए तो दोनों कर सकते हैं, लेकिन ये perfume मोस्टली मेन को ज़्यादा सूट करेगा क्योंकि इसके अंदर ऊद भी है और इसके अंदर वुडी भी है, एंड वुडी एंड ऊद का जो मिक्स करके एक जो स्मेल आती है वो बहुत ही ज़्यादा मैस्कुलिन स्मेल प्रोड्यूस होती है। उसमें फेमिनाइन एंगल लोग इसलिए जोड़ देते हैं क्योंकि चार पाँच घंटे के बाद जो अपना जब ये बेस नोट पर आता है तो बेस नोट इसका थोड़ा सा फ्लावरी हो जाता है, तो लोगों को ऐसा, उन लोगों को ऐसा हो सकता है ऐसा लगे कि भाई इसको ये हम एज ए फेमिनाइन perfume या unisex perfume भी प्रोजेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ये this perfume is not meant for ladies. If they wish to like use this perfume, they want, they can carry it better. अगर उनको ऐसा लगता है कि भाई इस perfume को हम लोग अच्छे से कैरी कर सकते हैं तो आप बेशक लगाइए, कोई इसमें कोई कानून नहीं है किसी तरीके का कि भाई कि नहीं लगा सकते हैं, आप लगाइए, बिंदास लगाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ, बाकी ये perfume मर्दों के लिए ज़्यादा सूटेबल है। और अगर मेरे कोई भाई दोस्त ऐसे हैं जो स्मोकर हैं तो उनके लिए भी ये perfume बहुत ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि वुडी है तो तंबाकू की स्मेल को भी मैं वुडी में ही काउंट करता हूँ, तो वुड से वुड कटती है एंड ये जो तंबाकू की स्मेल होती है उसको सुप्रेस करता है, उसको कम कर देता है, उसको कन्वर्ट कर देता है एक अच्छी खुशबू के अंदर, ठीक है। तो आप इस लगा सकते हैं कि इसको eighty percent for men and twenty percent for women भी यूज़ कर सकती हैं। अभी इनिशियो का भी मैंने आपको पॉइंट बता दिया है। आ, कुछ बचा है? कॉस्ट के बारे में यार, कॉस्ट के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था कि ये perfume सस्ता किस लिए है। सस्ता perfume इसीलिए है क्योंकि मैंने इसका कंपैरिजन आपको इनिशियो के साथ करके बताया है। इनिशियो जहां हम लोगों के पास बाईस चौबीस हज़ार के आसपास का आता है, तो आप उसके अंदर ट्वेंटी थर्टी परसेंट कॉस्ट और ऐड कर लीजिए तो वो उसका आप लगा लीजिए कि एम आर पी हो जाएगा उसका। और कहाँ वो perfume चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये का और कहाँ ये अठारह सौ से ढाई हज़ार की रेंज में मिलने वाला perfume. लॉन्जिविटी आपको इस perfume में बहुत ज़्यादा मिलेगी because it is not that refined. ये रॉ perfume की कैटेगरी में मैं इसको ज़्यादा काउंट करूँगा। अगर आप आउटडोर में काम करते हैं, जैसे मैं शूटिंग पे काम करता हूँ, वहाँ बड़े डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोगों की स्मेल होती है, पूरा टाइम हम लोग आउटडोर में ही होते हैं, तो वहाँ पे मेरा ये perfume बहुत ही बढ़िया चलता है। और अगर आप का जो काम है that is more concerned with, आप एक क्यूबिकल में बैठते हैं, आप एक ऑफिस में जाते हैं जहाँ पर लोगों का, लोगों के बीच में बैठने का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप इस perfume को आ, थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, मतलब इसको साइड पे कर सकते हैं। इसको उस केस में आप बहुत ज़्यादा स्प्रे मत कीजिएगा, ओनली टू स्प्रेस और three sprays sprays will be more than enough. और अगर आप बाहर जाके काम करते हैं, आउटडोर में काम करते हैं, फिर तो आप उसके आराम से पाँच छः स्प्रेज लगा सकते हैं। और साथ में एक चीज़ और है यार, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको जो बहुत कॉन्शियस होते हैं अपनी बॉडी की स्मेल को लेके, तो वो अपने perfume की बॉटल साथ में कैरी करते हैं। तो इस केस में आपको बॉटल बिल्कुल भी साथ में कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। Oud for Oud for Glory की बॉटल आपको साथ में कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने पाँच छः स्प्रेज लगा लिए सुबह, फिर उसके बाद ये टिकेगा ही टिकेगा भाई, ये वाला perfume कहीं नहीं जाने वाला, आपको एटलीस्ट शाम तक छोड़कर कहीं नहीं जाएगा। बीच बीच में ये अपने होने का एहसास दिलाता रहेगा आपके आसपास के लोगों को। इसके जो खुशबू के भभके होते हैं, जो ऐसा भुम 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 करके वो लगते रहेंगे। सो दोस्तों, ये आज का यार रिव्यू था मेरा Oud for Glory का Bade Al Oud Lattafa.
आपको अगर मुझसे किसी भी perfume के बारे में जानकारी चाहिए हो या आप चाह रहे हो कि यार मैं किसी इंटरनेशनल perfume के बारे में कोई वीडियो बनाकर आपको बताऊं, अगर मैंने वो perfume यूज़ किया होगा, मेरा उसका एक्सपीरियंस होगा, तो definitely I will make a video and आपको मैं उसका प्रॉपर रिव्यू दूंगा। नंबर आपके पास है ही मेरा, 7021905004 पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मुझे कॉल मत कीजिएगा because मैं वो वाला नंबर नहीं उठाता हूँ। आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर अगर आपको कोई शॉपिंग करनी हो मेरे स्टोर से तो you can directly go to my store W W W dot G B fragrances dot O R G. ठीक है दोस्त, तो ये हमारा आज का रिव्यू था। कोई भी अगर आपको दिक्कत हो, तकलीफ हो, आपको कहीं से भी perfume लेना है, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। I am here for the information. मेरा perfume बिक रहा है या नहीं बिक रहा वो that is an entirely different issue, that is not connected with this YouTube. यहाँ पर मैं जो दे रहा हूँ सिर्फ इन्फॉर्मेशन इंपार्ट कर रहा हूँ, तो आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, कहीं से भी आपको लेना हो, <coughs> you are more than free to do so. लेकिन मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी होगी यार अगर आप मुझसे किसी perfume के बारे में सलाह लेते हो, अगर आप मुझसे किसी perfume के बारे में पूछते हो, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी आपकी मदद करके। धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से अगले वीडियो में किसी और perfume का रिव्यू लेकर या फिर कोई और जानकारी लेकर। ठीक है, bye, take care, thank you so much.